साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। और यहाँ पे भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अगर आप आरसीबी की वेबसाइट पे जब आप विजिट करेंगे तो वहाँ पर अभी आपको एक नया नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा जिसमें BITP कॉल फॉर application 2023-24 जो है वो आपका एक्टिव कर दिया गया है। जैसा कि आपको याद भी होगा कि लास्ट ईयर ये Application Form आया था जहाँ पे हमने इसकी प्रिपरेशन कराई थी, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए थे। तो अब नेक्स्ट सीजन के लिए ये आपका नोटिफिकेशन जो है वो आपका आउट हो गया है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये आपकी डिटेल नोटिफिकेशन आपकी डाउनलोड हो जाएगी। बाकी इस तरीके से एक आपका सेपरेट पोर्टल इसी को डेडिकेट किया गया है जहाँ पे ये कॉल ओपन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, एडवर्टीजमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा और ये आपके कंपनीज के लिए है जो कि आपको ट्रेनिंग कराती हैं। तो उसको भी हम डिटेल में समझेंगे स्टेप बाय स्टेप क्या चीजें हैं। बाकी यहाँ पे अगर आप इंपॉर्टेंट डेट्स देखेंगे तो अभी आपका अपडेट नहीं है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आपको डिटेल नोटिफिकेशन समझा देते हैं ताकि आपको सारी कहानी अच्छे से समझ में आएगी। तो ये जो आपका प्रोग्राम है ये आपका DBT यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के अंतर्गत आता है। इस प्रोग्राम को हम क्या बोलते हैं, बायोटेक इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग प्रोग्राम, जो कि आपका स्किल विज्ञान के अंतर्गत आता है। अब यहाँ पर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इस application are invited for bonafide Indian citizen residing India, जो भारत में रहते हैं। The programme provided excellent opportunity for biotech students. याद रखिएगा ये आपका जो Application Form है टोटली टोटली जो है वो आपके बायोटेक या बायोइन्फॉर्मेटिक अगर आप बैकग्राउंड के हैं तो ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आप बायोकेमिस्ट्री, जूलॉजी या माइक्रोबायोलॉजी बैकग्राउंड के हैं तो आप इसका लाभ नहीं ले सकते हैं, ठीक है। तो इसमें करना क्या होता है कि आप किसी प्रोजेक्ट्स में अगर आप काम करना चाहते हैं जो कि DBT स्पॉन्सर करेगी, जो कि इंडस्ट्री लेवल पे आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि किस तरीके से आपका एक्सपोजर होगा, राइट। तो ये उसके लिए ये आपका प्रोग्राम है और जहां पे आपको छह महीने की ट्रेनिंग करने का मौका मिलेगा और आपको तेईस हजार तीन सौ पचास रुपए पर कैंडिडेट जो होगा वो आपको कंपनी पे करेगी आपको ट्रेनिंग कराने के लिए, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है जो कि आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। The training will be for six month की होगी, during which stipend will be paid to training, जो कि आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा, और bench fee of a rupees twenty three thousand three hundred fifty per candidate will be paid to company to cover the expense towards training. याद रखिएगा आपको पांच जो आपकी छह महीने की ट्रेनिंग होगी उसका पैसा तो आपको DBT अलग से देगी, बाकी कंपनी की तरफ से भी आपको ये पैसे प्रोवाइड किए जाएंगे। बाकी ये आपको DBT एचआरडी यानी कि आरसीबी फरीदाबाद इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को ऑर्गेनाइज करती है तो उनका पूरा ये काम है। बाकी ये जो आपका टेंशन है ये आपके इंडस्ट्री लेवल पे है तो आपको इससे कोई मतलब नहीं है। ये छोटा सा है कि जो इंडस्ट्री जो कि आपकी बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं उनको ऑफर किया गया है कि आप इसमें पार्टिसिपेट करिए, तो वो आपका नहीं है। बाकी आपको जो यहाँ पे जानना है, जो कि यहाँ पे कॉलम दिया गया है कि बायोटेक स्टूडेंट्स के लिए क्या नोटिफिकेशन है बेटा, तो इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा। एलिजिबिलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट जो कि आपके बी, बीटेक, एमएससी या एमटेक या एमबीएससी या एमबीए आपका होना चाहिए। किसमें किसमें, बायोटेक और केवल बायोइन्फॉर्मेटिक्स। याद रखिएगा लाइफ साइंस नहीं बोला है तो आप जूलॉजी बायोकेमिस्ट्री बैकग्राउंड से हैं तो आप इसमें कंसीडर नहीं होते हैं, right. And students admitted under DBT PG training programme जो कि आपके बायोटेक में है, वो वाले बच्चे जो होंगे वो आपके एलिजिबल होंगे। Degree should be from an Indian recognised university with minimum 50% marks होना चाहिए, जो कि आपका मास्टर्स कंप्लीट हो चुका होना चाहिए। ये आप याद रखिएगा, यहाँ पे रिजल्ट अवेटेड कैटेगरी के लिए कोई ऑप्शन नहीं है, तो आपका मास्टर 2020-21, 2021-22 या 2022-23 का होना चाहिए। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है, मोड ऑफ सिलेक्शन कैसे होगा बेटा, तो ये आपका एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ऑर्गेनाइज किया जाएगा जो कि मल्टीपल सिटीज में आपको मौका मिलेगा। और मेरा आपसे सजेशन भी रहेगा, अगर आप बायोटेक बैकग्राउंड के हैं, अगर आप DBT को भी फोकस करते हैं, जेआरएफ करते हैं, करना चाहते हैं, तो आप इस एग्जाम को जरूर दीजिएगा, जो कि आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका एग्जाम होने वाला है, राइट। इसके बाद मोड ऑफ एप्लीकेशन, जो कि आपको एक पर्टिकुलर लिंक दी गई है जो मैं भी आपको बता दूंगा, आपको ये फॉर्म फिल करना होगा। स्टाइपेंड कितना मिलेगा, तो यानी कि DBT की तरफ से आपको दस हजार रुपए per candidate per month upon successful completion of the six month of training and assessment, यानी कि ट्रेनिंग कराएंगे उसके बाद थोड़ा बहुत जो भी आप ट्रेनिंग में किए होंगे उससे जो भी उनको असेस करना होगा वो करने के बाद आपको दस हजार पर कैंडिडेट्स पर मंथ के हिसाब से, यानी छह महीने अगर आप करते हैं तो आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज आपको दिया जाएगा, राइट। अब यहाँ पे आपकी कहानी हो गई। इसके बाद student will also get a minimum stipend of rupees nine thousand per month from trainer companies for the period of training as per apprentice norm, यानी कि आपकी जो कंपनियां हैं वो भी आपको मिनिमम नौ हजार रुपए भी आपको पे कर सकती हैं। तो यानी कि काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बाकी आपको इस पूरे प्रोग्राम को आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, असेसमेंट कंडक्ट किया जाएगा, जिसमें trainees who will qualify the assessment will be awarded apprentice certificate आपको दिया जाएगा, जो कि आपका नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क के अंतर्गत आएगा। बाकी इंपॉर्टेंट डेट जो है, ये आपका स्टार्ट डेट जो हुआ है, ये आपकी कल से जो होगी वो आपकी लिंक जो होगी वो आपकी एक्टिव हो जाएगी। लास्ट डेट जो है वो आपका थर्टी फर्स्ट दिसंबर होगा। पीरियड ऑफ ट्रेनिंग जो होगी वो आपकी मार्च 2024 से सितंबर 2024 के बीच में आपकी ये ट्रेनिंग होगी। तो नोटिफिकेशन में आपको सारी कहानी समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद अगर मैं एप्लीकेशन फॉर्म की बेटा मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको डिटेल नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये आपका रिक्वेजिशन फॉर्म है जो कि आपके कंपनी के लिए है, तो उसमें आपको इससे कोई लेना देना बेटा है नहीं, तो इसको छोड़ दीजिए। बाकी एप्लीकेशन लिंक पे जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। और ये आपका यहाँ पे एडमिट कार्ड की भी जो तारीख है वो आपका 15 जनवरी 2024 को आपका एडमिट कार्ड आएगा बेटा। और date of the examination test जो होगा वो आपका 21 जनवरी को होगा। और बाकी कैसा पेपर आता है, क्या चीजें होती है, उसको हमने ऑलरेडी जो है वो बेटा कवर करके रखा हुआ है, तो आपको उसमें परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो आप प्रीवियस जो मैंने पीवाईक्यू सॉल्व कराए हैं, आप DBT जेआरएफ की प्लेलिस्ट देख लीजिएगा, और लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व कराया है, उसमें से आपको आइडिया लग जाएगा। बाकी ये एप्लीकेशन के इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए गए हैं, वो देख लेना। किसी भी जगह पे अगर कोई कमी लगती है, कोई दिक्कत आती है, तो आप इस पर्टिकुलर चीज़ों पे आप कॉल करके आप अपनी समस्याएं बता सकते हैं। बाकी यहाँ पे न्यू यूजर के कॉलम में आपको जाना होगा, ठीक है। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से ये आपको एक सेपरेट पोर्टल की तरफ लेकर जाएगा।
यहाँ पे बेटा देख लो एलिजिबिलिटी दी गई है, डॉक्यूमेंट्स आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड आपके मार्कशीट्स वगैरह होने चाहिए जब आप इसको फॉर्म को फिल करोगे। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है उसके बारे में ऑलरेडी हमने पहली बार आपको एप्लीकेशन जो आपका लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर है उसको हमने असेस किया ही है, तो आप उसको देख लीजिएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद मल्टीपल सिटीज में होगी, एप्लीकेंट्स टेस्ट सिटी आप अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग दे सकते हैं। इसके बाद यही सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, बाकी ये कोई परमानेंट प्लेस नहीं, प्लेसमेंट नहीं होगा ट्रेनिंग की वजह से, तो ऐसी भी गलतफहमी में मत रहिएगा। बाकी ये सारी कहानियां हैं तो, और ये एग्जामिनेशन सिटीज यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। बाकी क्वेश्चन पेपर कैसा होगा, यहाँ पे जनरल साइंस के 12 क्वेश्चंस आएंगे, बायोटेक के आपके 76 क्वेश्चंस आएंगे, जनरल एप्टीट्यूड के यहाँ पे 12 क्वेश्चंस आएंगे। तो टोटल यहाँ पे 100 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, हर क्वेश्चन पे आपको एक नंबर जो कि आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। There will be no negative marking, ये भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। निगेटिव मार्किंग आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और 100 मिनट का ये आपका पेपर होगा। बाकी इस एरिया से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। बाकी लास्ट ईयर हमने ऑलरेडी क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया हुआ है, तो आप वहां से जाके आपको पूरी हेल्प मिल जाएगी, पूरा मेरा पढ़ाया हुआ क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा, ठीक है। बाकी अभी ये लिंक जो है वो आपका एक्टिव हुआ नहीं है बेटा, हालांकि मैंने अभी इसमें नजर पड़ गई है, तो आप देख लीजिएगा। अभी आपका आप कल परसों में आप ये फॉर्म को फिल करिएगा, तो इस तरीके से आपका ये पूरी एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आपका ओपन हो जाएगा। अपना नाम, पता, गांव, देश, इन सारी चीजों को बहुत ही अच्छे से भरिएगा। तो आशा है कि ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी। तो एक बहुत ही डिसेंट एग्जाम है DBT JRF 2024 के लिए जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं वो जरूर इस फॉर्म को फिल करिएगा, ठीक है। और मुझे लगता है, I hope कि मैंने सारी चीजों को यहाँ पे कवर कर दिया है। जहाँ पे आपको नहीं समझ में आता है उसको कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और मेक श्योर करिएगा कि आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर रहे हैं ताकि आप सीधा हमसे संवाद कर सके। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.